जिला मुख्यालय के पोस्ट मैट्रिक छात्रावास की छात्राओं ने हॉस्टल अधीक्षिका के खिलाफ अब मोर्चा खोल दिया है और उन्होंने ऑफिस का घेराव किया है। वहीं सहायक आयुक्त विवेक पांडे द्वारा तत्काल छात्राओं के साथ छात्रावास पहुंचकर तो वहीं उनकी मांगों पर उनकी सुनवाई की गई। तो इस दौरान अगर बात की जाए तो मुख्यालय से 100 सीटर छात्रावास यहाँ पर बना हुआ है, जहाँ अधीक्षिका पर कई गंभीर आरोप वहाँ की छात्र छात्राएँ लगा रही हैं।
हॉस्टल अधीक्षिका के संबंध में जो छात्राओं की हॉस्टल छात्राओं की जो समस्या रहती है उनके से संबंध में ही।
क्या किस तरह के आपने शिकायत की है?
मतलब कि हॉस्टल की जो समस्या रहती है लाइट पंखे वगैरह बल्ब वगैरह रहता है जो बीते सत्र में भी अधीक्षिका के द्वारा पूरा व्यवस्थित किया जाता था और अभी भी किया जाता था परंतु जब से ये मैडम आए ना तब से अभी तक लड़कियों से आधे पैसे वसूले जाते हैं और बल्ब वगैरह स्वयं को लाना पड़ता है। और जो पंखे वगैरह है कोई कोई रूम में ऐसे है कि जो घर से ला रखे पंखे। और हम मैडम को बोलते हैं तो फिर मैडम बोलते हैं कि आधे पैसे देना पड़ेंगे तुमको, आगे से पैसे नहीं आ रहे हैं। इस तरीके से बोलते हैं तो लड़कियों के द्वारा जो पैसे आधे पैसे वसूले जाते हैं और आधे उनकी तरफ़ से देते हैं।
उनके पति को लेकर क्या समस्या है आपको?
उनके पति को लेकर जब हम समस्याएँ लेकर जाते हैं तो उनके पति सामने आते हैं और बोले कि क्या समस्या है तुमको? इस तरीके से बातें करते हैं और फिर हम समस्या बताते हो तो तुम्हारे मैडम कुछ काम कर रहे हैं, इस तरीके से बोल के ना वापस अंदर घुस जाते हैं।
अभद्र व्यवहार भी करते हैं?
हाँ मतलब अधीक्षिका के द्वारा गाली गलौज इस तरीके से प्रताड़ित करना, न्यूज़पेपर लेने जाते हैं तो फिर डरा धमका कर उन्हें पुनः हॉस्टल में भेज देना, इस तरीके से और तुम क्या कर सकते हो, क्या कर लोगे मेरा, क्या बिगाड़ सकते हो, ये बोलते हैं।
छात्राओं ने आज कार्यालय में उपस्थित होकर अभी शाम को एक ज्ञापन दिया है, जिसमें उन्होंने अधीक्षिका एवं अधीक्षिका के पति के ऊपर गंभीर आरोप लगाए हैं। हम लोगों ने तत्काल उसके लिए अपनी महिला प्राचार्य को लेकर एक जाँच दल का एक, एक गठन कर दिया। आप लोग देख रहे हैं हम लोगों ने जाँच प्रारंभ भी कर दी है। अगर वो आरोप उसके सत्य पाए जाते हैं तो हम लोग इसमें अनुशासनात्मक कार्रवाई करेंगे।
किस तरह के आरोप है?
उन्होंने ये कहा कि छात्रावास के प्रबंधन में अधीक्षिका और अधीक्षिका के पति दोनों का दखल रहता है। एक आरोप ये लगाया था। दूसरा उन्होंने लगाया कि जो शिष्यवृत्ति की राशि है उसमें अधीक्षिका द्वारा वसूली की राशि की मांग की जाती है। तो दोनों किस्म के आरोप में हमारा जो जाँच दल है वो अंदर जाँच कर रहा है अभी।
अधीक्षिका के पति क्या करते हैं?
मुझे भी उसकी जानकारी नहीं है।
यहाँ अलाव उनका रहना?
चूँकि अधीक्षिका को उसका क्वार्टर अलॉट है, क्वार्टर में परिवार के साथ सामान्यतः रहते हैं, लेकिन छात्रावास प्रबंधन में उनका दखल नहीं होना चाहिए। क्वार्टर हम लोगों ने अभी आपके सामने देखा कि परिसर से कन्या छात्रावास से दूर है, तो ऐसी स्थिति में दखल नहीं होना चाहिए, लेकिन जाँच में अगर पाया जाता है तो हम लोग कार्रवाई करते हैं।
और।